सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 15 फरवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में आईसीसी ने किसे जनवरी महीने के लिए men's player of the month चुना है? तो आंसर होगा शामर जोसेफ को। आपको बताएं, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ये हर महीने के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ चुनता है, एक पुरुष में और एक महिलाओं में। तो अभी 2024 के जनवरी महीने के लिए वेस्ट इंडीज के तेज गेंदबाज शामर जोसेफ को प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है और इस तरह से वे प्लेयर ऑफ द मंथ चुने जाने वाले वेस्ट इंडीज के पहले प्लेयर बन गए हैं। तो नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि वेस्ट इंडीज के ये पहले खिलाड़ी हैं जिनको ये सम्मान मिला। वहीं महिलाओं में अगर बात करें, यानी कि ICC women's player of the month किसे चुना गया, तो आयरलैंड की एमी हंटर को। तो अब 2024 के नाम स्टार्ट हो चुके हैं जनवरी से, इनको ध्यान में रखते हुए चलना। बाकी आईसीसी की बात करें तो स्थापना होती है 1909 में, हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है। सीईओ जॉफ एलार्डिस है और अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले, ये न्यूजीलैंड से हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारत के सबसे उम्रदराज टेस्ट क्रिकेटर का भी निधन हो गया, नाम बताओ। तो आंसर होगा दत्ताजी राव गायकवाड़। तो भारतीय टीम के पूर्व टेस्ट कप्तान थे ये दत्ताजी राव गायकवाड़, जिन्होंने देश में सबसे उम्रदराज जीवित टेस्ट क्रिकेटर का रिकॉर्ड अपने नाम कर रखा था, पर अभी पिचानवे वर्ष 95 ईयर की उम्र में उनका निधन हो गया। उन्होंने भारत के लिए 9 साल के टेस्ट करियर में 11 मैच खेले, जिनमें 4 में उन्होंने कप्तानी की थी। 1952 में इंग्लैंड के खिलाफ डेब्यू करने वाले दत्ताजी राव गायकवाड़ ने 2016 में दीपक शोधन की मृत्यु के बाद भारत के सबसे उम्रदराज जीवित टेस्ट क्रिकेटर ये बन गए थे। और मैं आपको बता दूं, ये जो दत्ताजी राव गायकवाड़ हैं जिनका भी निधन हो गया, ये हमारे जो पूर्व भारतीय क्रिकेटर थे अंशुमान गायकवाड़, उनके पिताजी थे। तो इनका नाम ध्यान में रखना आप, क्योंकि ये भारत के सबसे उम्रदराज टेस्ट क्रिकेटर थे जिनका भी निधन हुआ है। बाकी ये नाम आपने जरूर सुने होंगे, बीके सिंघल भारतीय इंटरनेट के जनक कहे जाते थे, निधन हो गया। नरिंदर सिंह कपानी फाइबर ऑप्टिक्स के जनक कहे जाते थे, निधन हो गया। और वी कृष्णमूर्ति भारतीय सार्वजनिक उपक्रमों के जनक, यानी कि इंडियन जो पीएसयूज है, पब्लिक सेक्टर यूनिट से, उनके फादर ये कहे जाते थे, इनका भी निधन हो चुका है। तो ये नाम भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में गुप्तेश्वर वन ये किस राज्य का चौथा जैव विविधता विरासत स्थल बन गया है? तो आंसर होगा इसका उड़ीसा। अच्छा, जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी क्या होता है? तो जब एक ही स्थान पे अलग-अलग प्रकार की स्पीशीज यानी कि प्रजातियां पाई जाती है तो उसे जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी कहा जाता है। तो उड़ीसा में है ये गुप्तेश्वर वन जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये 350 हेक्टेयर के क्षेत्र में फैला हुआ है और ये क्षेत्र 608 जीव प्रजातियों का घर है और अब इसे जैव विविधता विरासत स्थल घोषित कर दिया गया है। ये उड़ीसा का चौथा बन गया है। ऑलरेडी यहाँ पे 3 पहले से हैं, कौन-कौन से हैं वो भी मैं आपको बता दूं। मंदसरू जैव विविधता स्थल, महेंद्रगिरी और बारगढ़ जैव विविधता स्थल और गंधमर्दन जैव विविधता स्थल। और अब ये चौथा हो गया गुप्तेश्वर वन। अब बात उड़ीसा की है तो ये रहा मैप में उड़ीसा। देखो, उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर हो गई और होगा आपको भुवनेश्वर में लिंगराज मंदिर आपको मिलेगा, जिसे बनाया था सोम राजवंश ने। कलिंगा स्टेडियम आपको यहीं पे मिलेगा। मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक और गवर्नर कौन है? रघुबर दास है। यहाँ का राजकीय पशु सांबर हिरण है, राजकीय पक्षी है इंडियन रोलर, राजकीय पेड़ पीपल का है और राजकीय पुष्प अशोक वृक्ष है। यहाँ पे आपको भीतरकनिका नेशनल पार्क मिलेगा, सिमलीपाल नेशनल पार्क मिलेगा, इंद्रावती बांध आपको यहाँ पे मिलेगा जो कि इंद्रावती नदी पर है। ये हीराकुद डैम आप याद रखना, ये सबसे लंबा डैम है। किस नदी पर है पूछे तो महानदी पर है। अब्दुल कलाम द्वीप आपको यहाँ पे मिलेगा जिसका नाम पहले व्हीलर द्वीप था। और उड़ीसा के आपको याद होगा कंधमाल हल्दी को जीआई टैग मिला था। अभी रायगढ़ा शॉल को और कोरापुट के काला जीरा चावल को भी जीआई टैग मिला। और भारत के नवीनतम क्लासिकल लैंग्वेज ये उड़िया है। अच्छा, वैसे कुछ दिन पहले ही Current Affairs में ही हमने पढ़ा था कि तीन और लैंग्वेजेस को हमारी क्लासिकल लैंग्वेजेस में शामिल किया जाएगा। वो कौन-कौन सी है आप लोग बताइए। उसमें से एक मैं आपको बता देता हूँ, फारसी है, बाकी दो आप बताओ। यहाँ का क्लासिकल डांस क्या है? ओडिसी नृत्य है। और कोणार्क सूर्य मंदिर आपको यहीं पे मिलेगा जिसे ब्लैक पैगोडा टेम्पल भी कहते हैं। और व्हाइट पैगोडा किसे कहते हैं ये भी याद रखना, जगन्नाथ टेम्पल को कहा जाता है। अब उड़ीसा से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs मैं आपको रिवाइज करा रहा हूं, ध्यान से सुनना। आपको याद होगा यहाँ पे मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना शुरू हुई थी। ये में भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक आर्क खोजा गया था उड़ीसा में ही। उड़ीसा ने भारत का पहला क्षेत्रीय एआई न्यूज एंकर लॉन्च किया था जिसका नाम लीसा है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में उड़ीसा को भूमि सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया था। और मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना और अबाधा योजना ये उड़ीसा में शुरू हुई थी। और कपिलेश्वर मंदिर ये आपको भुवनेश्वर में मिलेगा। इससे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने संरक्षित स्मारकों की सूची में शामिल किया था। मो घर योजना, मो घर योजना यहीं पे शुरू हुई थी। और मैंने आपको बताया था कोई भी योजना हो गई या कोई भी ऐसा पोर्टल वगैरह हो गया जो मो से स्टार्ट हो रहा है, जैसे कि ये मो घर योजना हो गया, मो बस योजना, मो परिवार योजना, मो जीवन योजना, जिसके भी आगे मो लग जाए ना तो उसका उत्तर उड़ीसा ही होगा। उसके अलावा टाइम्स की 2023 के दुनिया के महानतम स्थानों की जो सूची जारी की गई थी उसमें दो भारतीय स्थल हैं, एक तो उड़ीसा का मयूरभंज है और एक लद्दाख है। और मैं आपको मैप में दिखाता हूँ चिल्का लेक, ये रही चिल-, चिल्का लेक, ये एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, याद रखना। और आप कह सकते हो भारत की पहली रामसर साइट का दर्जा भी इसी को मिला था 1981 में। इसी में नलबाना पक्षी अभ्यारण्य भी आपको मिलेगा। तो ये उड़ीसा से संबंधित कुछ स्टैटिक प्रश्न और Current Affairs के प्रश्न मैंने आपको यहाँ पे कवर करा दिए, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर बताओ, अभी हाल ही में Institute of Chartered Accounts of India इसके नए अध्यक्ष कौन बन गए? तो आंसर होगा रणजीत कुमार अग्रवाल। आईसीएआई मतलब Institute of Chartered Accounts of India. ये भारत में चार्टर्ड अकाउंटेंसी के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण संगठन है और अभी इसके नए प्रेसिडेंट बन गए हैं रणजीत कुमार अग्रवाल। इन्होंने किनका स्थान लिया? अनिकेत एस तलाटी का स्थान लिया है। और यहाँ पे अभी वाइस प्रेसिडेंट कौन बने हैं? भाई ये तो प्रेसिडेंट बन गए, अध्यक्ष बन गए। उपाध्यक्ष कौन बने हैं? चरणजोत सिंह नंदा बने हैं। लेकिन हमारे लिए प्रेसिडेंट का नाम ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के लिहाजा से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो। बाकी Institute of Chartered Accounts of India की बात करें, स्थापना होती है 1949 में, मुख्यालय नई दिल्ली में है। अच्छा, ऑप्शंस पे आ जाओ तो लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी भारतीय सेना में अभी वाइस चीफ बने ये। इंद्रमणि पांडे की बात करें, बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, बिम्स्टेक के भी सेक्रेटरी जनरल बने और इस पद पर आने वाले ये पहले भारतीय बने। अनिल कुमार लाहोटी की बात करें, Telecom Regulatory Authority of India के अध्यक्ष बनाए गए अभी। ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। चलो फिर बताओ, प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत कितनी बिजली मुफ्त उपलब्ध कराई जाएगी? तो आंसर होगा 300 यूनिट। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत 300 यूनिट बिजली हर महीने मुफ्त में दी जाएगी। कितनों को? एक करोड़ परिवारों को, एक करोड़ घरों को। और इसके लिए योजना में करीब 75,000 करोड़ रुपए का निवेश हो रहा है। अब शायद आप लोग कंफ्यूज हो जाओ कि यार इस तरह की योजना तो सूर्योदय योजना है ना, तो फिर ये नया नाम कैसे हो गया? देखो मैं आपको समझाता हूं। आपने कहा प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना, जिसको आपको याद होगा मोदी जी ने प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन ही यानी कि 22 जनवरी 2024 को ही रिलीज किया था या उसकी घोषणा की थी। उसमें उन्होंने क्या कहा था कि देश के एक करोड़ गरीब और मध्यम वर्ग परिवारों के घरों की छत पर सोलर प्लांट लगाए जाएंगे, सोलर पैनल लगाए जाएंगे ताकि उनकी बिजली का बिल कम हो सके और इसमें वो सब्सिडी भी देंगे, ये उन्होंने कहा था उसमें। फिर अंतरिम बजट आया था, उसमें निर्मला सीतारमन जी हमारे जो वित्त मंत्री, उन्होंने कहा था कि प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना में जिन एक करोड़ घरों पर रूफटॉप सोलर पैनल लगेंगे उनको 300 यूनिट मुफ्त बिजली दी जाएगी। और अब मोदी जी ने प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना की बात कही है। तो देखो, एक करोड़ घरों पे सोलर पैनल लगाने के लिए तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना है और उन एक करोड़ परिवारों को 300 यूनिट मुफ्त बिजली देने के लिए ये प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना है। क्योंकि निर्मला सीतारमन जी ने बजट में 300 यूनिट की बात कही थी, भाई 300 यूनिट बिजली मुफ्त में दी जाएगी। उस सूर्योदय योजना में जो एक करोड़ घर सोलर पैनल लगाएंगे अपनी छत पे, उनको दी जाएगी। तो वो 300 यूनिट मुफ्त बिजली के लिए इन्होंने एक योजना शुरू कर दी है, एक नाम इन्होंने दे दिया योजना का, ये प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना। मेरे ख्याल से बात आपको समझ में आ गई होगी। अच्छा, आप बिल्कुल ध्यान से सुनना, यहाँ पे सूर्य ऊर्जा यानी कि सोलर एनर्जी से ही संबंधित Current Affairs के जो पॉइंट्स है मैं आपको रिवाइज कराऊंगा। जब जब आपने Current Affairs में सोलर एनर्जी से संबंधित प्रश्न पढ़े हैं वो सारे एक साथ मैं आपको कराने वाला हूँ। जैसे कि भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव कौन सा है? गुजरात का मोढेरा गांव है। आपको याद होगा दिल्ली एयरपोर्ट ये बना था पूरी तरह से हाइड्रो और सौर ऊर्जा से चलने वाला भारत का पहला एयरपोर्ट। देश के पहले सोलर रूफटॉप सिस्टम का उद्घाटन किया गया था गांधीनगर गुजरात में। दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट ये मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में बनेगा, वहाँ पे जो नर्मदा नदी है ओमकारेश्वर बांध वहाँ पे। और देश का पहला सोलर सिटी ये सांची है मध्य प्रदेश में जो है। और दीव ये दिन के दौरान पूरी तरह से सौर ऊर्जा से चलने वाला भारत का पहला शहर बना था। उसी तरह से मुख्यमंत्री सौर मिशन को शुरू किया था ने। अच्छा, भारत की पहली ग्रीन सोलर पावर फैक्ट्री ये बनेगी उत्तराखंड में, कौन बनाएगा? Luminous power technology. Bharat का पहला सोलर साइकिलिंग ट्रैक बना है हैदराबाद में, जिसकी लंबाई है तेईस किलोमीटर। और प्रधानमंत्री कुसुम योजना आपको पता है इसको कब शुरू किया गया था? फरवरी 2019 में। मतलब होता है किसान ऊर्जा सुरक्षा और उत्थान महाअभियान। उसके अलावा ये जो सूर्योदय योजना है ये मैंने आपको बता ही दिया। और ये भी याद रखना कि भारत का सबसे बड़ा बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम आधारित सौर ऊर्जा संयंत्र ये बना कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में। तो यहाँ पे सोलर एनर्जी से सारे Current Affairs के प्रश्न मैंने आपको एक साथ ही रिवाइज करा दिए, ध्यान में रखना। और हाँ, एक बात तो मैं आपको बताना भूल ही गया कि अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करा करें। आज के हमारे वीडियो का लाइक का टारगेट रखते हैं सात हज़ार लाइक का, डेली रखते हैं लेकिन डेली पूरा नहीं हो पा रहा है टारगेट। आप लोग पता नहीं वीडियो लाइक क्यों नहीं करते मैक्सिमम स्टूडेंट, कुछ तो करते हैं, जो करते हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन बाकी जो नहीं करते हैं प्लीज़ अगर कंटेंट अच्छा लगता है, वीडियो से वीडियो से सपोर्ट मिलता है तो काम को अप्रिशिएट ज़रूर करें, मुझे भी अच्छा लगेगा। जब आप दिल से काम करते हैं, मेहनत करते हैं, पढ़ाई कर रहे हैं आप, आपको भी जब अपने काम के लिए अप्रिशिएशन मिलता है तो आप फुल एनर्जी से भर करके डबल मेहनत के साथ और वर्क करते हैं और अच्छा काम करते हैं। ये हर किसी के साथ होता है। मैं आपको बता दूं, यहाँ पे लाइक का बटन होता है, शायद आपको पता नहीं हो बहुत सौ को कहाँ पे होता है, यहाँ पे होता है। तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में अपने स्टडी ग्रुप में प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। बाकी आपकी प्रैक्टिस के लिए तो मैं क्विज तैयार करता ही हूँ, जाकर के प्रैक्टिस आप करो आराम से, जितनी बार भी करना है, बिल्कुल फ्री है। PDF भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा Crack EXAM एप्लीकेशन में, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलो अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति कैटलिन नोवाक ने इस्तीफा दे दिया? तो आंसर होगा हंगरी। तो हंगरी की जो पहली महिला राष्ट्रपति थी ये कैटलिन नोवाक, पर अभी इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इनके पार्टी का नाम है फिडेज पार्टी।
क्यों दे दिया इन्होंने इस्तीफा, क्या कारण है? तो इन्होंने कहा कि बाल यौन उत्पीड़न में जो अपराधी पाए गए थे उनको हमने क्षमा कर दिया था और ये अब कह रही हैं कि मुझसे गलती हो गई, मुझे उनको क्षमा नहीं करना चाहिए था और यही कारण है कि मैं अपने पद से इस्तीफा दे रही हूँ क्योंकि मैंने गलती कर दी है। बताओ यार, इतने ईमानदार नेता कहाँ मिलेंगे? भारत में ऐसे नेता क्यों नहीं है? माना गलती करी है लेकिन उसे एक्सेप्ट भी कर लिया और पश्चाताप के रूप में रिजाइन भी कर दिया। भारत में तो गलती कर देते हैं, बाद में मुकर भी जाते हैं, और अगर धक्का मार के बाहर निकालो, विरोध कर दें सारे लोग, बाहर निकल जाएंगे तो दूसरी पार्टी से फिर एंट्री ले लेंगे। कैपिटल बुडापेस्ट होती है, हंगेरियन फॉरेंट यहाँ की करेंसी है। अब देखते हैं कौन बनते हैं यहाँ के प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट तो ये प्रेसिडेंट एक अपॉइंटमेंट हम पढ़ेंगे बहुत जल्द। यहाँ के घास के मैदानों को कहा जाता है पुस्ताज। आपको याद होगा अभी वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन बुडापेस्ट में ही हुआ था, जिसमें नीरज चोपड़ा जो हमारे जेवलिन थ्रोवर हैं, भाला फेंक नीरज चोपड़ा हैं, गोल्ड जीता था उन्होंने यहाँ पे। अभी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 आया था, उसमें भारत 111वें स्थान पे था, याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में जारी Financial Times global MBA ranking 2024 में भारत का बेस्ट मैनेजमेंट संस्थान कौन सा बना? तो आंसर होगा Indian School of Business Hyderabad. तो फाइनेंशियल टाइम्स ने ये ग्लोबल एमबीए रैंकिंग 2024 को जारी किया है। इस रैंकिंग में दुनिया भर के कुल 100 बिजनेस स्कूलों को शामिल किया गया और इसमें भारत का सबसे बेस्ट मैनेजमेंट स्कूल बनाया है Indian School of Business Hyderabad को। लेकिन इसे वर्ल्ड रैंकिंग में आप देखोगे तो 31 रैंक पे रखा गया है। अच्छा, वर्ल्ड में टॉप मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स या मैनेजमेंट स्कूल्स की बात करें तो टॉप थ्री में आपको बता दूं, यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया वॉर्टन में है, एक है इनसीड, एक है कोलंबिया बिजनेस स्कूल। अच्छा, वैसे ये रैंकिंग वाला प्रश्न है तो एक काम करते हैं, मैं आपको पिछले एक साल में जो भी इंपॉर्टेंट रैंकिंग है वो सारी रिवाइज कराता हूँ। 2024 में भी जो कुछ रैंकिंग हमने पढ़ ली है वो भी सब इसमें आ जाएंगी, तो बिल्कुल ध्यान से सुनना। तो आपको याद होगा वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स आया था, इसमें भारत 126 नंबर पर है, तो टॉप पे फिनलैंड है। एक ग्लोबल पीस इंडेक्स आया था, उसमें भी भारत 126 नंबर पे था, लेकिन टॉप पे आइसलैंड रहा। और एक ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स आया, उसमें भारत 127 पे था, लेकिन टॉप पे आइसलैंड था। इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया। एक ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स आपने पढ़ा होगा, भारत चौथे स्थान पे है, टॉप पे अमेरिका है। इस बार भी यही है, लास्ट टाइम भी यही था। मतलब अभी जनवरी 2024 में ये इंडेक्स फिर से आया था, तो उसमें भी कोई चेंजेस नहीं है भारत के रैंकिंग में और टॉप पे जो है। बाकी ऊर्जा संक्रमण सूचकांक, इसमें भारत 67 नंबर पे है, टॉप पे स्वीडन है, इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया। और वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक की बात करेंगे, भारत चालीसवें स्थान पर है, टॉप पे डेनमार्क है। और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की बात करेंगे, भारत एक सौ नंबर पर है तो टॉप पे नॉर्वे है। इसको रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर ने जारी किया। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत 131 नंबर पे है तो टॉप पे सिंगापुर है। हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 आया था, पहले स्थान पे अमेरिका, दूसरे पे चाइना, तीसरे पे भारत है। और वर्ल्ड बैंक ने जो रसद प्रदर्शन सूचकांक लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया उसमें भारत 38 नंबर पर है। और ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत 40वें स्थान पर है तो टॉप पे स्विट्जरलैंड है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने जारी किया। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में मैंने आपको बताया भारत 111वें स्थान पर है, टॉप पे बेलारूस है। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में भारत 56 नंबर पर है तो टॉप पे स्विट्जरलैंड है। ग्लोबल पेंशन इंडेक्स में भारत 45 नंबर पर है, टॉप पे नीदरलैंड है, इसको मर्सर ने जारी किया। ग्लोबल वर्क रिमोट इंडेक्स में भारत 64 नंबर पर है तो टॉप पे डेनमार्क है। और आईक्यू एयर में सबसे प्रदूषित शहर ये बीजिंग बताया गया। और इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत में काम करने के लिए सबसे पसंदीदा राज्य केरल बताया। वहीं नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने खाद्य पदार्थों में मिलावट के मामले में हैदराबाद को टॉप पे रखा। इसी ने 2022 में महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों के मामले में टॉप पे दिल्ली को बताया था शहरों में शहरों में राज्य में यूपी को सबसे सुरक्षित शहर कोलकाता बताया था इसके अनुसार। वर्ल्ड बैंकिंग ने जो माइग्रेंट्स एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी की थी उसके अनुसार दुनिया में प्रेक्षण यानी कि रेमिटेंस का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता ये भारत है। मैं रेमिटेंस बता चुका हूं मैं आपको, आप दूसरे देश में कमाने जा रहे हो वहां से पैसा जो भारत में भेजते हो वो रेमिटेंस है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आया था उसमें भारत 80वें स्थान पे बताया। Global climate change performance index में भारत 7वें स्थान पे, पहले दूसरे तीसरे पे कोई नहीं है, चौथे पे डेनमार्क है। ये तो मैंने आपको 2023 के इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस रिवाइज करा दिए। अभी 2024 में भी कुछ जारी हो गए, वो भी मैं आपको रिवाइज करा दूं। एक तो ये याद रखना, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स आ गया, इसमें भारत 93 नंबर पर है तो टॉप पे डेनमार्क, इसको जारी किया ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने। एक स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 जरूर रिवाइज कराऊंगा, इसमें इस बार टॉप पे दो शहर हैं, इंदौर और सूरत, लेकिन 1 लाख से कम आबादी में पूछेंगे तो महाराष्ट्र का सासवद टॉप पर है। इसके अलावा सबसे स्वच्छ छावनी बोर्ड बताया मध्य प्रदेश के महू छावनी बोर्ड को, और राज्यों में महाराष्ट्र टॉप पर है, फिर मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। और सबसे स्वच्छ गंगा शहर ये वाराणसी और प्रयागराज को बताया। सफाई मित्र शहर चंडीगढ़ है। अभी हिम तेंदुआ रिपोर्ट आई थी पहली बार, इसको wild life institute of India ने जारी किया, जिसमें बताया भारत में टोटल हिम तेंदुए स्नो लेपर्ड है 718, सबसे ज़्यादा लद्दाख में है 477, सबसे कम जम्मू कश्मीर में है 9। टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स आई थी, उसमें टॉप पे लंदन है और बंगलुरु जो हमारा जो है वो छठे स्थान पर है। उसके अलावा ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स आया, इसको ब्रांड फाइनेंस ने जारी किया था, इसमें दूसरे स्थान पे मुकेश अंबानी है, तो पहले स्थान पे चाइना के हुआतोंग सा है। तो ये सारे इंडेक्सेस मैंने एक ही जगह आपको रिवाइज करा दिए, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 फरवरी को। तो याद रखना नेशनल प्रोडक्टिविटी डे की बात कर रहे हैं, हर साल 12 फरवरी को मनाया जाता है। मनाने का उद्देश्य देश के सभी क्षेत्रों में उत्पादकता और गुणवत्ता जागरूकता को प्रोत्साहित करना और बढ़ावा देना। थीम क्या है? इनोवेट। अब चलो फरवरी के सारे इंपॉर्टेंट डेज मैं आपको रिवाइज करा दूं। तो मैंने यहाँ पे डेज को ये हिंदी में भी लिख दिया, इंग्लिश में भी लिख दिया और थीम भी लिख दी है। बाकी मैं को हिंदी आती है तो मैं हिंदी में बोलूंगा, इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश में देख सकते हैं। जैसे कि एक फरवरी को भारतीय तटरक्षक दिवस मनाया, दो फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस, चार फरवरी को एक तो अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस और वर्ल्ड कैंसर डे मनाया। वर्ल्ड कैंसर डे की थीम याद रखना, towards we challenge those in power. छह फरवरी को सेफर इंटरनेट डे, दस फरवरी को विश्व दलहन दिवस, ग्यारह फरवरी को एक तो विश्व यूनानी दिवस आपने मनाया था और तेरह फरवरी को अभी नेशनल वुमेन डे और वर्ल्ड रेडियो डे मनाया था। तो फरवरी के ये डेज है, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में पेटीएम ई कॉमर्स का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो आंसर होगा पाई प्लेटफॉर्म। अच्छा, अभी हम लोगों ने पढ़ा था कुछ दिन पहले ही कि आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट बैंक को बंद कर दिया है, पर पेटीएम के और भी कई सारे काम हैं, बस उसका वो पेमेंट बैंक वाला जो बिजनेस है वो बंद हुआ है। तो अब इसका जो पेटीएम ई कॉमर्स है उसका नाम बदलकर इसने पाई प्लेटफॉर्म कर दिया, ये ध्यान में रखना। ई कॉमर्स मतलब ई कॉमर्स जैसे आप ई कॉमर्स साइट ही नहीं होती कि अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, वैसे ये पेटीएम ई कॉमर्स भी है। मतलब जब आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो उसे ई कॉमर्स कहा जाता है। तो इसने याद रखना इसका नाम बदल के अभी पाई प्लेटफॉर्म कर दिया है। इसके अलावा अभी पेटीएम ई कॉमर्स ने एक बिटसिला नाम की कंपनी को भी खरीद लिया है। देखो पेटीएम पेमेंट बैंक अभी न्यूज में है तो उसी के स्टैटिक में आपको रिवाइज करा रहा हूं। अभी इसकी स्थापना अगर पूछेंगे 2017 आंसर करना, हेडक्वार्टर नोएडा में है, संस्थापक विजय शेखर शर्मा है और इसकी पेरेंट पेरेंट कंपनी है पेटीएम की क्या, वन नाइन्टी सेवन कम्युनिकेशन। और 2021 में जो पेटीएम पेमेंट बैंक था इसे शेड्यूल्ड बैंक का दर्जा मिला था। अच्छा, नाम चेंज करने की बात आई है तो Current Affairs में पिछले एक साल में जितने भी नाम चेंज हुए हैं वो सारे मैं आपको रिवाइज करा रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से सुनना। देखो जैसे अभी जम्मू कश्मीर के उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन कर दिया गया था। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम अस्मिता महिला लीग कर दिया। महाराष्ट्र में जो इतवारी स्टेशन है उसका नाम सुभाष चंद्र बोस इतवारी स्टेशन कर दिया। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में जो हैरिस पार्क है उसका नाम लिटिल इंडिया कर दिया। मुंबई के वारसोवा समुद्री मार्ग का नाम वीर दामोदर सावरकर जी के नाम पे कर दिया। महाराष्ट्र में अहमदनगर का नाम अहिल्या नगर कर दिया। मुगल गार्डन का नाम अमृत उद्यान कर दिया। राजपथ का नाम कर्तव्य पथ कर दिया। अंडमान निकोबार में जो माउंट हैरियट है उसका नाम माउंट मणिपुर कर दिया। रेल यूनिवर्सिटी का नाम गति शक्ति यूनिवर्सिटी कर दिया। पुराने संविधान भवन का नाम संविधान सदन कर दिया था। अभी लेटेस्ट आपको रिवाइज कराऊं तो एक तो अयोध्या स्टेशन याद रखना, अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन कर दिया नाम। अयोध्या एयरपोर्ट को तो एक तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिल गया था और नाम महर्षि वाल्मीकि जी के नाम पे कर दिया था। आपको याद होगा आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र का नाम आयुष्मान आरोग्य मंदिर कर दिया था।
और तो ये अभी कुछ लेटेस्ट नाम चेंज हुए हैं, ये ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में अहलान मोदी कार्यक्रम का आयोजन ये कहाँ पे हुआ? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। तो अभी यूनाइटेड अरब अमीरात की जो कैपिटल है अबू धाबी, वहां पे अहलान मोदी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। एक्चुअली में मैंने आपको बताया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी 14 फरवरी को अबू धाबी में जो BAPS हिंदू मंदिर है वहां पे जाएंगे उसका उद्घाटन करने के लिए। और हमने अभी पढ़ा भी था कि वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट ये हो रही है दुबई में, तो यहाँ पे भी मोदी जी को इन्वाइट किया गया है। तो ये अभी वहाँ पे गए, तो वहाँ पे उन्होंने अहलान मोदी नाम से एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया। इस कार्यक्रम में क्या हुआ, यूनाइटेड अरब अमीरात में जो भी भारतीय लोग रहते हैं उनको वहाँ पे कार्यक्रम में इकट्ठा किया, मोदी जी ने वहाँ पे उनको संबोधित किया। आपको याद होगा जब अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हुआ करते थे तब भी मोदी जी वहाँ पे गए थे, तो वहाँ पे भी एक हाउडी मोदी नाम से एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। तो उसी तरह से है बस ये, तो याद रखना, इसका नाम याद रख लेना कि अहलान मोदी कार्यक्रम कहाँ पे आयोजित किया आयोजित किया गया, यूनाइटेड अरब अमीरात में। और इस कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कुछ बातें भी कही, जैसे कि उन्होंने कहा कि यूनाइटेड अरब अमीरात ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। ये तीसरा सबसे बड़ा है, तो पहला और दूसरा कौन सा है? पहला अमेरिका है, दूसरा चाइना है। और यूनाइटेड अरब अमीरात भारत में सातवां सबसे बड़ा निवेशक है। और आईआईटी दिल्ली आपको पता है यूनाइटेड अरब अमीरात में अपना कैंपस भी खोल रहा है। अच्छा, बात यूनाइटेड अरब अमीरात की है तो ये रहा मैप में यूएई। देखो यूएई की कैपिटल हो गई अबू धाबी, और यहीं पे याद रखना इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर मिल जाएगा। करेंसी दिरहम होती है। और अरब क्षेत्र का पहला परमाणु रिएक्टर ये शुरू हुआ था यहीं पे, जिसका नाम बराका न्यूक्लियर पावर प्लांट है। और अगर आपसे पूछे कि भारत सरकार के द्वारा भारत पार्क ये किस देश में खोला जाएगा, तो यूनाइटेड अरब अमीरात। अभी 2024 की बात है, यूनाइटेड अरब अमीरात और भारत के बीच में डेजर्ट साइक्लोन नाम का एक्सरसाइज हुआ, कहाँ पे? राजस्थान के थार रेगिस्तान में। और अभी हमने पढ़ा था दिसंबर की बात है, भारत ने यूएई को पहली बार कच्चा तेल खरीदने के लिए रुपए में भुगतान किया था। और दुनिया का सबसे बड़ा single site solar power plant ये बना यहीं पे, जिसका नाम अल दफरा है। मशीन कैन सी 2023 समिट का आयोजन हुआ था यहीं पे। और आपको याद होगा 2023 में कोप 28 का आयोजन यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था। और अब 2024 का जो कोप 29 है वो कहाँ पे होगा? अजरबैजान अजरबैजान के बाकू में। और अभी दिसंबर में जो अंडर 19 एशिया कप 2023 हुआ था, यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था, उसको बांग्लादेश ने जीता था यूएई को हरा करके। और कला और साहित्य में यूएई का ग्रेट अरब माइंड्स अवार्ड, जिसे अरब नोबल के नाम से जानते हैं, ये दिया गया था अभी अल्जीरियाई प्रोफेसर हैं वासिनी लॉरेट्स को। एक जायद तलवार नाम की एक्सरसाइज भी हम करते हैं यूएई के साथ में। और याद रखना 2023 से लेकर 2027 तक विश्व मौसम विज्ञान संगठन वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन अध्यक्षता यूनाइटेड अरब अमीरात के पास में है। अभी 2023 में I to you to की जो पहली उप मंत्री स्तरीय बैठक है वो यहीं पे हुई थी यूएई में।
आई टू you to में चार देश हैं, कौन कौन? इंडिया, इसराइल, यूएसए और यूएई। तो ध्यान रखना ये सारे पॉइंट्स। और ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको आज का सेशन। और वीडियो यहीं पे समाप्त हो चुका है। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट रुकते हैं कि लास्ट में कर देंगे, तो एक बार मैं याद दिला रहा हूँ आपको, आप ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी चलो अभी कल के Current Affairs का मैं आपको क्विक रिविजन करा दूँ, फिर सेशन एंड करते हैं। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा, राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया? तो आंसर होगा तेरह फरवरी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने जनरल बिपिन रावत जी की प्रतिमा का उद्घाटन किया था देहरादून में। चेन्नई ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब जीता है सुमित नागल ने। दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र को किस राज्य में स्थापित किया गया? तो आंसर होगा तेलंगाना। किस देश में भारत की यूपीआई सेवा शुरू की गई अभी? तो मॉरिशस और श्रीलंका। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अध्यक्ष किसे बनाया गया? नवाब सलम को, लेबनान के हैं। चर्चा में रही C A R T cell therapy का संबंध किससे है? कैंसर। अंतर्राष्ट्रीय लघु चाय धारक परिसंघ की पच्चीसवें सत्र पहली बार अभी भारत में हुआ, कहाँ पे? असम में। विज्ञान के क्षेत्र में महिलाओं को प्रोत्साहित करने के लिए केंद्र सरकार ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? स्वाति। और विश्व मैराथन रिकॉर्ड धारक केल्विन किप्टम का निधन हो गया, वे किस देश के थे? केन्या। कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था स्मोक एंड एशेज नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा अमिताभ घोष। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब यह आज का आपका होमवर्क प्रश्न।